शुरू करें आराम से रुख जा भाई आराम से करो मित्रों आप सभी जानते हैं कि आज कल चर्चा के केंद्र बिंदु में नई नई राष्ट्री ये पार्टी का दर्जा प्राप्त किये हुए भारत की राजनीत की सबसे नई नवेली अजब अलवेली और अब एक पहेली बनती हुई पार्टी की राजकी ये करामात सबके सामने हैं ये वो पाइटी है जो ये दावा करती थी कि उसने सत्ता में आने का रास्ता सबसे जल्दी तै किया अपनी इस्थापना के चंद महीनों में या चंद हफ्तों में ही उन्हें राज करने का मौका मिल गया परंतु एक कहावत होती है कि राज योग जब आता है तो अक्सर उसके साथ राज रोग आता है परंतु आम आदनी पार्टी के संदर में यह राज रोग कितनी जल्दी कितना संक्रामक हो जाएगा ये शायद दिल्ली और देश की जनता की समझ से बाहर था आज वह राज रोग उनकी सरकार सरकारों के विभाग पार्टी संगठन से होता हुआ घर के अंदर तक पहुँच गया मैं मानता हूँ कि नई राजनीति के स्वगहोशित अग्रदूत केजरीवाल जी जो आज भारत की राजनीत के सबसे बड़े सवाल हैं वो एक मामले में बधाई के पात रहे हैं कि इतने कम काल खंड में उन्होंने वो इस्तर प्राप्त कर लिया कि कभी हम लोग भिन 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 भरष्टाचार के आरोप की पार्टियों कि नेताओं के बड़े बड़े घरों के बारे में सुनते थे उत्तर से लेके दक्षन तक और जिन नेताओं के बारे में वो कस्में खाते थे राजनीत में आने से पहले कि आज ऐसा लगता है कि अब वो रफ्ता रफ्ता वो मेरी हस्ती का साया हो गए वो राजनेतिक दल के नेता कहते होंगे कि हाँ भई अब आप हमारी लीग में शामिल हो गए आज दिल्ली स्तब्द है मैं सिर्फ दो तीन तकनीकी बिंदुओं की तरब भी आपका ध्यान आकरिश्ट करना चाहूंगा यह वही पॉर्टी है जिसने कॉमन वेल्थ गोटा ले के समय कहा था कि 200 रुपई की चेर मिलती थी और आठ हजार रुपई में खरीदी गई थी यानि 40 गुना और वह आज 2000 रुपई में मिलने वाली कालीन 20 लाख रुपई में खरीद रहे हैं यानि 1000 गुना दूसरा एक टेक्निकल पॉइंट ये है कि दिल्ली सरकार का एक जनरल फाइनेशल रूल दोहजार उन्नीस है जो ये सीमा निर्धारित करता है कि 10 करोड रूपएस से अत्वा 10 करोड या इससे उपर का कोई भी एक्सपेंडीचर होगा तो वो LG के पास जाएगा 10 करोड तक के एक्सपेंडीचर है 10 करोड से नीचे तक के एक्सपेंडीचर की व्याई करने की जो शक्ती है वो विभागा ध्यक्ष यानि Head of the Department के पास रहेगी यानि Departmental Minister के पास रहेगी अब आप देखिए इस मंगला बजब बने न्यारा के भिन भिन चरणों में 99 करोड से उपर के कई एक्सपेंडीचर हुए हैं जो अलग-अलग Head में किये गए हैं मताए एक सितंबर सन 2020 को 8 करोड रुपय का 22 जनवरी 2021 को 9.09 करोड रुपय का 29 जून 2022 को 9.34 करोड रुपय का यहां तक तो फिर भी कारीगरी समझ में आती है मगर साहब इसमें एक expenditure है for Chief Minister's Camp Office as Residence तो जानते हैं कितने का है 9.99 करोड निन्या नवे लाक रुपय का अब हम यह सवाल पूछना चाहते हैं कि 9.99 करोड निन्या नवे लाक रुपय के इतने सटी कैलकुलेशन की छमता आपको कहां से हासिल हुई कि सीधे बिलकुल उसी borderline पे रहे जहां आपको शायद tender की भी जरूरत ना पढ़े और अपने मन मताबिक कर सके और मज़े की बात है इसके लिए consultant भी अपॉइंट किया गया है मतला आपने कभी सोचा है कि घर की साज सज्जा के लिए consultant अपॉइंट किया गया है जिसको एक करोड रुपय दिये गया है अब इसे consultant कौन है ये भी उनको खुलासा करना चाहिए कि आम आदमियों के बीच में कोई अपना आदमी तो नहीं है उस consistency में मगर आप सोचिए मुझे लगता है कि उस consultant ने भी बड़ी मतलब दक्ष्टा का परिचे दिया है कि 9 करोड 99 लाक रुपय का उसने calculation करके बता दिया कि ये किया जा सकता ये साफ साफ आम आदमी पार्टी के फ्रस्टा चार के मुखोटे को बेनकाब करता हूँ और मैं याद दिलाना चाहता हूँ ये वही पार्टी ने जो 20,000 रुपय की चाहे पिलवाय करती थी वो जानते हैं वो भी 20,000 रुपय क्यों था उस समय ये नियम था कि 20,000 रुपय तक का कैश यदि कोई पार्टी को डोनेशन में देता है तो उसका नाम पता बताने की जरूरत नहीं है जो मोदी जी के नित्रत्र की हमारी सरकार ने राजनीत में पारदर्शिता लाने की पृतिबदता के चलते घटा कर दो हजार कर दिया है इसलिए 20,000 की चाहे पिलाते थे और सुनिए 20,000 में चाहे नहीं खाना भी नहीं खिलाते थे चाहे पिलाते थे, क्योंकि खाने में तो फिर भी हिसाब देना जब मुश्किल होगा, कि पांच यार ने खाया कि दस यार ने खाया, चाहे तो बहुत आसान है, ये चरित्र तब भी ये था और आज भी है, तीसरी बात उनकी तरफ से ये बचाओ में कही गए कि PWD ने ये किया है, और PWD का अपना नियम और व्यवस्ता है, तो हम सिर्व ये पूछना चाहते हैं कि PWD की जहां तक हम लोग की जानकारी है, इस्टैब्लिश गाइड लाइन के अनुसार जो फ्लोरिंग होती है, या तो वुडेन फ्लोरिंग होती है, या जो एक नॉर्मल इंडियन मार्विल अविलेबल होता है, वो होती है, अब वो दिल्ली सरकार का वह, रूल या क्लॉस कोट करके बताएं, जिसमें PWD को इंपोर फाइनेंशल रूल का पालन नहीं करना, एक हजार गुना कीमत की कालीन लेना, एक करोड़ रुपए का कंसर्टेंट और नो करोड़ निन्यान नवे लाक रुपए की कैलकुलेशन, इसका उन्हें जवाब देना चाहिए, मजाक में कभी कभी कहा जाता था ना, रे साब जब तो लगता है कि अगर एक करोड़ का परदा है, करोड़ों की टाइल्स है, तो टाइल्स लगाने वाले भी करोड़ पती हो गए, परदे वाले भी करोड़ पती हो गए, पंखे भी लाखों के लग गए, ये माननेवर ये कौन सी हवा आपको लगी कि लाखों रुपए के पं आज दिल्ली की जनता ने इनके द्वारा किये गए दावों को लेकर एक विश्वास किया आज दिल्ली की जनता अपने को चला हुआ ठागा हुआ महसूस कर रही है मुझे लगता है कि इतने कम काल खंड में किसी पार्टी ने जिस प्रदेश से चुनके आए हुँ उसकी जनता के विश्वास पर इतना बड़ा आघात कभी नहीं किया होगा जो आम आदनी पार्टी और उनके नेता केजरिवाल जी के आवास को लेकर हुआ है अब वो बाते आप सब जानते हैं कि जो इनका कमिट्मेंट होता था अब सब चला गया है अब टोपी भी गई है मफलर भी गया है पर उसके साथ साथ मुख का मखोटा भी उतर गया है तो मैं सिर्विय कहना चाऊँगा कि अब जिस तरीके से वो उनकी हकीकत जाहिर हो गई है इस मकान को लेकर तो मुझे उसके उपर एक ही पंक्ति ध्यान आती है कि अब जो चेहरे से जाहिर है छुपाएं कैसे है आप जो चेहरे से जाहिर है छुपाएं कैसे आपकी मर्जी के मताबिक नजर आएं कैसे घर सजाने का तसवर हुआ अब बात की बात अब तो मुश्किल है कि घर की हकीकत को छुपाएं कैसे भन्यवाद अब आपको लगता है कि अगर आपको कुछ शुपाना नहीं है तो आपको लगता है कि पहले ये लेटिक्टा का मामला था आप इसमें ध्रस्काशार का मामला भी है क्योंकि जो टेंडर्स की गए गए वो जान दूश कर दक्तर होती नहीं देखिए ये बिल्कुल इस पश्ट रूप से ब्लेटेंट करप्शन का मामला है चूंकि पहली बात तो आप देखिए अगर कोई भी घर आप बनाते हैं या रिनोवेशन भी करते हैं सामान्यता उसका जो आप अपने घर का भी करते तो एक ही बार में आप उसका बज़ेट करते हैं यह टुकडों टुकडों में होना हमेशा अलग-अलग हेट्स में करना ताकि वो दस करोड के नीचे रहे यह अपने आप में भरश्टा चार को लेकर गहरा संदेव एक्ट करता है ऐसा कैसे हो सकता है कि साब बातरूम की फिटिंग्स के लिए अलग रहेगा फिर ज अब मुझे लगता है इसमें 0.01% की जो बचत की गई है ना उससे साफ हो गया है कि कट्टर इमांदार का असली किरदार में अब 0.01% की भी इमांदारी की संभावना नहीं बची अब कर दोडिया इस से भी इमांदारी की नहीं है अगुछी चैसी ते थैस्ट थी लिए थी दिए सब्सक्राइव आचीर रूब कर दोप्टक्राइब आग टॉब डाओटर आओक टी करि में हुआथी जायग को एंफ एए लिए फोगान आफ व्स आगाथि टीख लेड ले लिए रूव अगुटित टीखिटि अव्क टीखि that they are trying to have a fig leaf cover on this जब शीला जी पर आरोप लगाते थे तो बचकाना था या शातिराना था दूसरी बात second thing if you are saying that the roof was not working तो by which logic imported vietnamese tiles can support the strength of roof and such a costly curtains can support the strength of roof actually first of all it is a matter related to state government now it is incumbent on the part of the self-proclaimed self-styled champions of the chastity and probity in politics what is their reaction it is having three dimensions number one it is a legal and technical aspect number two it is political aspect and third is a moral aspect so we want and we will look carefully and vigilantly the reactions what they take and then accordingly and appropriately the government and its agencies whatever is fit they will take an appropriate action would you want acb uh the delhi government acb to work this matter first you are saying that the armed army party representatives are not speaking so i think right now they are speechless we will have to wait till what time they will remain actionless if anything of this sort is available in the media what we know this shows the expansionist design of the armed army party government is not limited to their chief minister it's also pervading to the other areas so i don't know that the बंगला बने न्यारा की विस्तारवादी नीती ऐसा लगता है कि सरकार के दूसरे बंगलों पे भी है मगर मुझे लगता है दिल्ली की जंता दुखी है व्यठित है और फिर भी वो बड़े गौर से देखके कह रही है नजर लागी राजा तोरे बंगले पे है मज़े की बात ये है कि वो ऐसे व्यक्ति को स्टार केंपेनर बना के भेजते हैं और अपने माइनॉर्टी सेल का भी प्रमुकुसी को बनाते हैं जिसने एक से एक बड़े बाहु बलियों ये इम्रान प्रताबगडी जी की बात कर रहा हूँ जिनों ने अतीक एहमत के शान में शेर पढ़ा मुखतार अंसारी के शान में शेर पढ़ा शहाबुद्दीन के शान में शेर पढ़ा और अंगजेव की कबर पे जाकर फातिया पढ़ा और उसे रहमतुल्ला अलसले कहा ऐसे जहर बुझे लोगों को ले जाके आप कहते हैं कि हम माहौल बिगाड रहें याद करिए इम्रान प्रताबगडी ने क्या बोला था अतीक एमद के लिए कि शायद कभी किसी का ऐसा कद नहीं होगा कई सदियों तक कोई अतीक एमद नहीं होगा तो मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि उसके आगे की एक लाइन में अपनी तरफ से जोड दे रहा हूँ अगर इसी राह पर चलते रहे जनाब तो आपके खांदान में कोई सियासी वली एहद नहीं होगा वली एहद कहते हैं तो इसलिए वो अपनी गती दुरगती को स्वता अप्राप्त हो रहे हैं धन्यवाद